हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूँ और वो है कि highest paying jobs in marketing में आप क्या कर सकते हैं। तो मैं आज उसी के बारे में आपको बताऊंगा, बिल्कुल पॉइंट बाय पॉइंट बात करेंगे। लेकिन इसके पहले समझना ये ज़रूरी है कि ये एक्चुअल में ऐसा कौन सा जॉब है जो सबसे ज़्यादा पे कर रही है, और वो भी मार्केटिंग में। आपको पता है मार्केटिंग काफ़ी आज की डेट में कॉम्पिटिटिव हो गई है, चाहे वो ऑफलाइन हो, चाहे वो आप किसी दफ्तर में जाके काम करते हो या किसी क्लाइंट को इंटरेक्ट करते हो, ऑफलाइन जाते हो या ऑनलाइन हो, कोई ना कोई वे होना चाहिए। और हर इंसान में कोई ना कोई खूबियाँ तो होती ही हैं कि जिसे वो अपने अंदर स्किल्स को यूज करके कहीं आगे बढ़ सकता है। तो दोस्तों, मैं आपका ज़्यादा टाइम ना बर्बाद करते हुए आपको मैं उस पॉइंट पे ले चलता हूँ कि सबसे बड़ा पॉइंट, जो सबसे बड़ी चीज़ है मार्केटिंग में, वो है सबसे बड़ी आज की डेट में जो ट्रेंडिंग चली वो है digital marketing. Digital marketing में आप अपना करियर काफ़ी अच्छा बना सकते हो। इसमें आप मान कर चलो कि इसमें इतने सारे फील्ड हैं, अगर आपने एक फील्ड को भी कॉन्सेंट्रेट करके आप आइडिया लगा लिया तो आप इस मार्केट में बहुत ज़्यादा ग्रो कर जाओगे। और ये है दो, सबसे पहला जो आती है वो है S E O, search engine optimization. उसके बाद और भी है, पी पी सी है, कैंपेनिंग कर सकते हो पेड कैंपेनिंग के लिए। उसके बाद lots of the marketing activities है जो पूरी डिजिटल के अंदर आती हैं। तो दोस्तों, आप बिलीव नहीं करेंगे कि अगर आप इसमें अपना कैरियर स्टार्ट करते हो तो जो आज की डेट में एवरेज सैलरी है वो करीब फाइव लाख से स्टार्टिंग होती है, फोर टू फाइव लाख से स्टार्टिंग है। और ये करीब करीब आप मान के चलिए कि जो चलती है बीस लाख बाईस लाख तक चली जाती है ये सैलरी। तो दोस्तों, आपको लगता है कि digital marketing आपके लिए एक बहुत अच्छी फील्ड है और डेफिनेटली आप उसको यूज़ करके एक अच्छा कैरियर ग्रो कर सकते हो, तो डेफिनेटली आप इस फील्ड को ज्वाइन कर सकते हैं। द सेकेंड है आपके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है आती है कि Content Marketing. तो Content Marketing क्या होता है दोस्तों? आप देखो आज की डेट में Content Marketing का मतलब मैं आपको बिल्कुल लेमैन की तरह से समझाता हूँ। जैसे आप न्यूज़पेपर पढ़ते हो, कोई भी न्यूज़पेपर पढ़ते हो या कोई आपने बोर्डिंग देखी या कोई अपना ऐड देख रहे हो कहीं भी ऑफलाइन सारी, तो यही एक्टिविटी आपको ऑनलाइन प्रेजेंट करने हैं। तो हो गई ना ये ईजी, आपका वो कॉस्ट बच गए, जो आप वो कॉस्ट आप ऑफलाइन खर्च कर रहे हो वो आपका ऑनलाइन हो जाएगा। आप यहाँ पे कंटेंट लिखना है आपको या अपने राइटर से लिखवाना है, आप अपने स्किल्स को यूज़ करने हैं और उसे अपने कस्टमर तक पहुँचाने हैं, ऑडियंस तक पहुँचाने हैं। अब उसका वे कुछ भी हो सकता है, वो पेड भी हो सकते हैं, फ्री भी हो सकते हैं। तो दोस्तों, ये बहुत अच्छी कैरियर है आज की डेट में Content Marketing की। और आज की डेट में यकीन मानिए Content Marketing की जो आज की डेट में सैलरी है वो स्टार्टिंग करीब करीब सेवन लाख से स्टार्ट है और ये करीब चौबीस पच्चीस लाख तक चली जाती है। और देखिए, मैं ये नहीं कहता कि ये एक, मैं आपको एवरेज सैलरी बता रहा हूँ, इससे भी ज़्यादा वो चीज़ें क्रॉस कर जाती हैं। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आप अपने स्किल्स को कैसे यूज़ करते हैं मार्केटिंग में, राइट। तो आपको अपने स्किल्स को यूज़ करेंगे तो definitely you will be get a good job. Third आती है तो Social Media. Social Media देखिए आप लोग बैठ के घर पे करते रहते हो, Facebook, Twitter, फ्रेंड्स से चैटिंग की, फ्रेंड्स एक्सेप्ट कर रहे हो, ये कर रहे हो, ये एक नॉर्मल फेज है सोशल में। लेकिन जब आप किसी कंपनी के लिए वर्क करते हो या जब आप अपना इंडिविजुअल कैरियर अपना बनाना चाहते हो तो ये एक बहुत अच्छी प्लेटफॉर्म है आपको अपने आप को ग्रो कराने के लिए। तो आप इसमें भी एक अच्छा कैरियर आप बना सकते हो और ये बहुत ही मज़ेदार कैरियर है दोस्तों, कहीं बोरिंग वाली सिस्टम है ही नहीं ऐसे कैरियर में। और इसकी भी सैलरी करीब करीब आप बिलीव नहीं करेंगे पाँच से छः लाख से औसतन स्टार्ट होती है। एवरेज सैलरी जो है five to six lakhs to, इसमें भी करीब करीब लोग ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव जैसा मैंने सुना है वो अर्निंग कर लेते हैं। तो ये तो मैं आपको एवरेज बता रहा हूँ, पता नहीं जब आप कंपनी में अपने स्किल्स को ये दिखाओगे तो वो कितना सैलरी देंगे, I don't know, but ये बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है आपको अपने कैरियर को ग्रो करने के लिए। अब आती है सबसे इम्पॉर्टेंट है Management Consultant. दोस्तों Management Consultant के बिना कंपनी का कोई काम नहीं हो सकता, क्योंकि आइडियाज़ भी अगर वो जनरेट करना है, आप एक एम्प्लॉय की तरह काम करते हो, राइट। तो मेरा कॉन्सर्न ये है कि आप अपने कैरियर्स को ग्रो करना है तो आपको एक Management Consultant की हेल्प लेनी पड़ेगी, कंपनी को लेनी पड़ेगी, जो वो एक गाइडेंस देता है कि हमें इस फील्ड में काम करना है, इसको ऐसे ले जाना है, इस पाथ को ऐसे ले जाना है। तो लॉट्स ऑफ द थिंग्स, और उनकी बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कंपनी को ग्रो कराने के लिए। तो दोस्तों ये बहुत बड़ी फील्ड है आज की डेट में मार्केटिंग में, और इसमें जो सैलरीज है दोस्तों आप बिलीव नहीं करेंगे बत्तीस चौंतीस लाख तक चली जाती हैं लोगों की सैलरी ईयरली। और स्टार्टिंग दोस्तों वही है पाँच छः से स्टार्ट होती है। तो देखिए कहीं ना कहीं सारी एवरेज जो सैलरी है फाइव टू सिक्स लाख से स्टार्ट होकर करीब करीब आप मैं देख रहा हूँ तीस लाख बत्तीस लाख तक चली जाती है। आपका स्किल्स है, कंपनी कैसी मिल रही है, ये सब कुछ डिपेंड्स करता है। तो दोस्तों और ये हो गए। और उसके बाद सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कंसल्टिंग में जब आप करते हो कंसल्टिंग किसी भी कंपनी की, तो कंपनी भी अपना फ़ायदा देखती है कि हाँ अगर इसने मुझे ये चीज़ों के लिए कंसल्ट कर रहा है तो हमें उन चीज़ों के किस वे में ले जाना है, अपने सर्विसेज को ग्रो करानी है, अपने प्रोडक्ट्स को ग्रो कराने हैं, या कंपनी का पूरा ओवर स्ट्रक्चर्स को ग्रो करानी है, तो वो डिपेंड करता है। तो ये बहुत बड़ा हेल्पफुल कैरियर बन सकता है आपके लाइफ में। और सबसे लास्ट आती है दोस्तों प्रोडक्ट मार्केटिंग। जी हाँ दोस्तों, प्रोडक्ट मार्केटिंग आप आज के डेट में लोग घर घर जाकर करते हैं। तो मैं कहता हूँ इतनी गर्मियाँ होती है, लोग कैसे कर पाएंगे उतनी ज़्यादा मेहनत करना, उस पर से क्या प्रोडक्ट सेल होंगे नहीं होंगे। तो दोस्तों अगर मैं कहूँ कि अगर आपको ये फैसिलिटी ऑनलाइन मिल जाते हैं तो कितना अच्छा रहेगा, कितना मज़ा आएगा उसे वर्क करने में। आपको एसी में बैठना है और काम करने हैं। तो दोस्तों किसी कंपनी को आज की डेट में देखो कि ऑनलाइन सेल्स सबसे ज़्यादा हो रही है। जैसे बड़ी बड़ी जो आज की डेट में कंपनी है, अमेजोन, फ्लिपकार्ट, मीशो और भी बहुत सारे लोग आ रही हैं कंपनी।
तो ये लोग अपने प्रोडक्ट्स को ऑनलाइन करते हैं। और देखो कितने बिलियंस की कंपनी बन गई है ये सारे। तो ये भी आज की डेट में एक बड़ा प्लेटफॉर्म है आपके लिए, आपके कैरियर को ग्रो करने में। तो मैं आपको ये भी सजेस्ट करूँगा कि ये इसमें भी अगर आप अपना कैरियर बनाना चाहते हो तो आप बना सकते हो। अब रही बात दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट कि इतने सारी चीज़ें तो मैंने बता दी, और हाँ दोस्तों इसमें जो सैलरी होते हैं एक प्रोडक्ट मार्केटिंग के लिए, ये भी स्टार्ट एवरेज जो होती है वो five lakhs to six lakhs starting होती है आज की डेट में, और ये भी करीब करीब बीस बाईस तक जाती हैं। तो दोस्तों अब डिपेंड्स करती है मार्केट साइज़ भी, मार्केट का साइज़ भी डिपेंड्स करती है मार्केट कंपनी कैसी है, कितना वो आपको पे कर रही है। आप बिलीव कर रहे हो टेन लैक्स आपकी सैलरी होनी चाहिए, पता चला कंपनी ने आपको फिफ्टीन लैक्स का ऑफर दे दिया। And depends on your the skills, definitely skills, skills आप जितना अच्छा दिखाओगे कंपनी उतना अच्छा आपको पे करेगी, दैट्स ऑल। तो दोस्तों मैंने आपको इतने सारे स्किल्स तो बताए, लेकिन अब सबसे इम्पॉर्टेंट है कि सीखोगे कहाँ से। दोस्तों किसी इंस्टीट्यूट में जाने से वो चीज़ें सॉल्व नहीं होती है। मैक्सिमम लोग निकलते हैं कि मैं कैच करता हूँ किसी अच्छा इंस्टीट्यूट को, क्लासेस करना, ऑनलाइन क्लासेस करना। दोस्तों मेरा एक सजेशन है इसमें कि इंस्टीट्यूट सिखाती हैं, बट वो वर्क जो एक्टिविटी होती है कंपनी के अंदर होती है, जो करते हैं, वो कैसे सीखोगे? वो बहुत जगह बड़ी मिसिंग है हमारे इंस्टीट्यूट में या क्लासेज में। तो मैं सजेस्ट करूँगा उसके लिए कि आप किसी कंसल्टेंट को पकड़ें, किसी अच्छा ट्यूटर को पकड़ें, जिन्होंने इसमें अपना कैरियर ग्रो किया है, जिन्होंने काम किया है। क्या होगा उससे दोस्तों? आज के डेट में थ्योरेटिकल से किसी कंपनी को मतलब नहीं, वो नहीं पूछने जाएंगे आपसे कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन क्या होता है, डिजिटल क्या होता है। पता है तो डिजिटल क्या होते हैं भाई, इम्प्लीमेंट कैसे करोगे, हमारी कंपनी को ग्रो कैसे करोगे, ये कहाँ से सीख पाओगे? तो ये वही लोग सिखा सकते हैं जो लोग ऑलरेडी इस कंपनी में वर्क करते हैं और जिसने काम किया हुआ है, वो आपको बेटर आइडिया दे सकते हैं। और फिर आपकी कैरियर एक के कहते हैं ना वो चार चांद लगने वाली बात होती है, तो उस तरीके से आप अपनी कैरियर्स को ग्रो कर सकते हैं। और ये बहुत ही ग्रोइंग कैरियर है दोस्तों, आप बिलीव नहीं करेंगे। अभी भी आज की डेट में मार्केट की जो ग्रोथ है, मैंने जो देखा है नेट पे, अभी भी 4.1 बिलियन के आसपास हैं 2022 में, और 2028 में करीब करीब ये सिक्स टाइम बढ़ जाएंगे, यानी 24-25 बिलियन डॉलर के आसपास ये मार्केट जाएगी। तो आप सोच सकते हो अभी कितनी रिक्वायरमेंट आने वाली है कंपनी की। तो दोस्तों मैं तो करूँगा आप डेफिनेटली इसका फ़ायदा उठा सकते हो। बाकी ये जो डिटेल्स हैं मैं मार्केटिंग के टर्म्स हैं वो मैं आपको अपने डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा, आप वहाँ से आप उन चीज़ों को देख सकते हो और एक अच्छा कैरियर बना सकते हो। तो दोस्तों आपको लगता है कि ये वीडियो मैंने कुछ आपको बताया है नॉलेज पर्पज़ से, आपके कैरियर के पर्पज़ से, तो डेफिनेटली मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आने वाले और वक्त में और भी बहुत अच्छे अच्छे चैनल्स आएंगे आपके लिए। तब तक के लिए दोस्तों गुड डे।